हाज जी पाजिस्ता स्वेकाल एक नई वीडियो के साथ आज आपको करनाल के दो जगा के परशीद छोले बुटूरे के आपको आज रिव्यू देंगे कि उनकी पैकिंग से लेके छोलो की जो काफी परशीद है लोग जाते हैं तो आज हम अपने घर पे लेके आया हैं उनकी पैकिंग करवाए कि यह खोले बुटूरे हारियों वालो के और एक सर्दार जी हैं गुरू किर्पा वाले उनके छोले बुटूरे हैं उन- दोनों के रिव्यू बताएंगे उनके छोले बुटूरे की तेस्ट एच्च भाज है और क cavalry ।श्वाज थैरे कंदये occurs इनकी पैक पैकिंग मैं और यह दूसरी पैकिंग है सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूंगा कि जो इस दुकान की पैकिंग आद बगधा है जो भीग और यह जो अधर विड़ है यह देखिए जो पाद भी गया यह देखिए और यह रहे इनके दो प्लेट के चोलने बुरे यह है। यह हरी हुम हुले के चोलने बुतओरे की पैकिंग estar Duarlalad पैक कराई थी यह तो है इनके पैकिंग देखिए कागज का फर्क है सो चलो पैकिंग है कागज का कोई दिक्कत नहीं है इसमें और सेकेंडली हमारे हैं अब छोलों पर यह देखिए जो छोले हैं उन्होंने बड़े अच्छी पॉलिथीन की अंदर जो है पैक की हैं और इनके देखिए इनके और इनकी पैकिंग जो पैकिट थर्ड हो गया इनका आप लाल मिर्ची अहरी मिर्ची बड़े करते हैं यह देखिए यह हरी मिर्ची और इनकी जो है इनोंने कोई हरी मिल्चिरी दिया है और ये इनका सिलाद दिया और ये इनको पैकिंग की है जुक्स हमस्ट दिकत नहीं है पूरी हन्हें काझग भी ओर हुरी चटणी प्याज है और अधे रwater राड़ आन्दर ऑप्याज़नी इन्होंने इन्होंने जो एट चिली डाल है और इस बड़ से दिया रॉप जो एट या रह से टी जया उल्ग घोनिली बड़ टी पाइक डी तिसमmp थूपल्खार्जनी चिली पाइक दी है जो छोले हैं उनका थिखनेस जो है जो उनकी गाड़ा पन होता वह कितना होगा यह देखिए और यह ॡाला मैंने यह है छोले और द्सावरी दूकान के छोले जो डाल रहूं और यह रही दूसरी दूकान के छोले यह भी वह जोको Count के सामने रहा हूं ताकि मेरे वीवर्स को पता लगे कि छोले जो है वो उनका छोलो का ही सारा खेल है बुटूरे तो चोलो अपनी जगह पर मैदा लगाया उसमें बेकिंग लगाया और हो गया में होता है छोले अब यह देखिए आप यह डाले मैंने छोले यह देखिए यह छोलो के साथ अलू का बड़ा मिश्यृ अनुता है अब यह देखिए पानी यानि जो क्रेवी थी वह हमारे और देखो यह अलग से जो है यह ओयल जिसको कहते है ओयल आया था ग्रेवी के ऊपर यह वह ओयल है और इनों ने इसमें कोई आलू नी डाला है इसमें इनों ने प्रच लोग ने स्पेशल आलू दिया है और छोले वुडूरों में आलू का बड़ा कंभीनेशन है और यह इनके ग्रीन है और हम इनके अब आपको जो पैकिंग आपको जो अपनी जो इनके सलाद की पैकिंग है वह खोल ले जा रहे है जिसमें इनके जो चतनी है वह मशूर ह यह काफी लोग चटनी के लिए इनकी शॉप पर जाते है और यह इनकी जो रहा है चटनी प्याज्ट 이상 और यह अर उब यह ईनकी जो है यह धोड़त की चटनी कहरी है जब कि आगर आ पर जाती है तो का जहां आखि लिस सvat घरे जाए कि देक हैं जी है कि इनको यहां कम देती है सलाद में इंको चब कीज 30 एंट देने चाहिए और हम हमे suis दूसरी खोल ले जा रहे हैं जी जो हमें दूसरी जगह से लीए थे उनके जो पैकिंग है उनको खोल रहे हैं और यह राउन का यह इनकी है यह देखिए वही सेम रिंग वाले प्याज है और इनके भी रिंग वाले प्याज है यह देखिए इनके भी रिंग वाले प्याज है यह देखिए पर इनके जो प्याज है बड़े है इनके प्याज चोट हिन के छोले देखनें में बड़े लग रहे हैं सब्सक्राइब करती हैं वह बड़ा युद सब्सक्राइब हो अधर कि जो एंक नदों का थीकनography बखोवा था यह आलो नि कल की आ गया éто V और इनके जो ए देखीए दोनों में फरक CR um Karatis J 4 इनके कलर में देखिए इनका कलर और इनका कलर ठीक है जी ओयल देखिए बाहर आ गया है इनकी ग्रेवी बाहर आ रही है इनका ओयल बाहर आ रहा है यह देखिए यानि कहने का मतलब है कि इसमें ओयल की मात्रा जादा है इसमें ओयल की मात्रा नहीं है पर मसाले की और ग्रेवी उनके छोलने उनका क्या स्वाद hawगा बखे है बिलकुल बढई है बिलकुल तीखा बन है अीकsh देख्यों एक इनके जो बभुरी है अूसके अंदर इन्डलमी tych डाले हुई है और मेति डाली हुआ और पनीर भी है यह पनीर भी डाला कुछे हैं नो हलका सा मेथी डाली हुई है पनी डाला हुआ है और जो सरदार जी की है उसमें जो है वो सिंपल है यह देखिए सिंपल है यानि कि इनके भुटूरियों इनके भुटूरियों में वाकि में फार्क है यह देखिए यह देख रहोंगे यह देखो बाकि बहुत बढ़ी है दोनों के भु रवास ग्रीन की चड़नी हरी चड़नी यानि की और इसका यह है टेस्ट गहुत बढ़ी आ है और यह है दूसरी प्रेड की जो ग्रीन यह देखिये में इसमें और इसमें कोई फर्क नियाय था न है कि नए झेन ने डोनों के ट्थक्णिक commission के वो सेम आ रहेैं उसमें वह उज把它 कोई फ़र्क निये बाकि जो इनका जो चटनी वह बहुत बढ़ी है दोनों सेम है कोई भी जाके खा कर सकता है बाकि दोनों है उनका औली हय और इनका medio deve इसमें काले चोले और इसमें सफेज själले है देखे रहे होंगे आपको गाहे चोले चोले जो आपको साब दिख रहे है यानि कि इसमें मिक्स अपनी है इसमें मिक्स अपनी है इसमें आलू और चोले है इसमें काले चोले सफेज चोले आलू मिक्स है यानि कि कोई नहीं है बाकी इनका जो टेस्ट है दोनों का बहुत बढ़ी है मेरे को दोनों चोले बुटूरे बहु अच्छे है आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें अंजी पाजी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें एक नई वीडियो के साथ एक नई जगह पर मिलेंगे ओके सस्रीब